राहुल गांदी उनकी यात्रा पश्चिम मंगाल में परवेस करने जा रही है महज 24 गंटे पहले राहुल गांदी की इस यात्रा के पश्चिम मंगाल में एंट्री करने से महज 24 गंटे पहले कुछ ऐसा हुआ जिसके बाद में देश बर में इसको लेकर के सुर्ख्या बनी और आपने संभवते एक खबर देख भी ली होगी कि ममता बेनरजी अकेले लड़ने का ऐलान कर रही है लेकिन मैं आपको कुछ खबर अलग बताने वाला हूँ और मैं आपको ममता बेनरजी अकेले ही लड़ेंगी या ममता बेनरजी बाद में साथ में आ जाएंगी या ममता बेनरजी ने जो कहा है वो आखरी है या ममता बेनरजी ने जो कहा है वो अभी उसमें बहुत कुछ संसोदन होना बाकि है और ये आखिरकार ममता बेनरजी का एकदम से इतने तल्ख तेवरों के साथ में सामने आना इसका मैसेज क्या है इसके पीछे किसका दिमाग है उस पर बात करेंगे और दूसरी बड़ी बात कि क्या केवल और केवल इंडिया गटबंदन को जटका ममता बेनरजी ही देंगी या पश्यम मंगाल में ही इंडिया गटबंदन को जटका लगेगा या इंडिया गटबंदन को जटका कई और राज्यों में भी लग सकता है खबर कल ही सामने आई कि पंजाब के अंदर पंजाब में मुख्य मंत्री भगवंत मान वो भी 13 सीटो पर दावा कर रहे हैं और खबर ये भी कि नितीश कुमार करपुरी ठाकुर जी के भारतरतन मिलने पर ट्वीट को डिलिट करकर के दोबारा से ट्वीट कर रहे हैं और नरेंदर मोदी जी को स्पेसली ठेंक्स बोल रहे हैं तो अब सवाल ये कि क्या ये सब कुछ दोजार चोबिस के चुनाव से पहले इंडिया गठबंदन बिखर जाएगा या ये केवल और केवल सुरुआत में जो एक बड़ी एक पारी सुरू होनी होती है और उससे पहले गेंद जो है वो पिछ के उपर कभी वाइड भी जाती है कभी जो है वो नोबोल भी चली जाती है तो जो गेंदबाज है वो अपनी टपे को ढोनने का काम कर रहा है और टपा ठीक जहें पर आते ही विकिट उखड जाएगा ये बड़ा सवाल है और ये बड़ा सवाल इसको समझी आप की कैसे पश्यमंगाल बिहार पंजाब यह तीनों राज्यों को ले करके अभी खास तोर पर इन तीनों राज्यों को ले करके क्या विपक्स के पास में कोई रणनीती नहीं है इसलिए चीज़े बिखर रही है या विपक्स की रणनीती में बीजेपी उलज जाएगी और इस सब के बीच में एक बड़ी चीज या एक बड़े नेता या एक बड़ा बदलाव वो भारत जोडो न्यायात्रा मत भूलिए कि अभी तक आपने भारत जोडो न्यायात्रा की जो तस्विरें आसम में देखी हैं नागलेंड में देखी हैं मनीपूर में देखी हैं अरनौचर परदेश में देखी हैं मिगाले में देखी हैं उससे कहीं बड़ी तस्वीर अब आपको पश्यम मंगाल में द बयान क्यों आया और दभी जुबान में यहां के जो वरिष्ट पत्रकार हैं जिनसे मैंने कई लोगों से बात की तो बहुत सारे लोग नाम लेते हैं एक नाम अभिसेक बेनरजी अभिसेक बेनरजी यानि ममता बेनरजी के भतीजे और अभिसेक बेनरजी से लगातार E.D. की पूछताच लगाता है और उनकी पतनी रुचिरा उनके साथ में पूछताच और कहा यह जाता है कि कुछ समय पहले जिस तरह से ममता बेनरजी की मुलाकात हुई प्रधान मंत्री के साथ आपको याद होगा आपसे कुछ दिन पहले मैंने आपको ख़बर दिखाई थी कि ममत अपने फंड मांगने के लिए, अपने राज्य का रुका हुआ पैसा मांगने के लिए, करीब एक सवा लाख करोड रुपए है, वो पैसा मांगने के लिए अपने कैबिनेट के साथ में नरिंदर मोदी जी से मिलती है, एक बड़ी बैठक होती है वहाँ पर, और उसी वक्त मे उसी वक्त में संसद के अंदर एक वीडियो निकल करके सामने आया था जगदीब धनकड की मिमिक्री वाला वीडियो राहुल गांदी उस मिमिक्री वाले वीडियो की वीडियो बना रहे थे ममताब एनरजीन उस पर कुछ भी बोलने से इंकार कर दिया था और एक लाइन कई थी तब ममताब एनरजी ने कि अगर राहुल गांदी वो वीडियो नहीं बनाते तो शायद इतनी बड़ी खबर भी नहीं बनती ममताब एनरजी उस वक्त में नरिंदर मोदी जी से मिलकर के आ रही थी और उससे पहले ममताब एनरजी के कई सारी मुलाकातें अमित्शा से हो चुकी थी तो क्या ये माना जाए कि ये कहानी वहां से सुरू हुई बिलकुल नहीं कहानी कभी भी एक पॉइंट से सुरू نہیں होती है राजनित्शी के अंदर कहानी कभी भी एक बिंदू से सुरू نہیں होती है और एक बिंदू पर जाकर के खतम भी नहीं होती है और इसलिए मैं कहरा हूँ कि ममताब एनरजी के बयान को अगर कल आपने ठीक से सुना है वो यहाँ पर बंगाली भासा में बोली है और अगर आप उसको समझ पाए है उसके मर्म को समझ पाए है तो फिर आपको लगेगा कि कहानी अभी खतम नहीं हो रही है कहानी अभी बाकी है ममताब एनरजी ने कहा कि हमें यात्रा में सामिल होने का शिश्रचार के तोर पर कोई निमंतरन नहीं मिला कॉंग्रेस की तरफ से साफ कर दिया गया कि मलिकार जुन खडगे ने जुमकोल में सभी विपक्स की निताओं को आवंतरित किया और उसके बाद में पत्र भेजे गए इमेल के जरी भेजा गया और कोश्ट के जरी भेजा गया जिकली भी और वर्चुली भी दोनों तरीके से भीचा गया तो ममता बेनर जी आखिरकार इस तरह की बात क्यों कह रही है क्या ममता बेनर जी इस यात्रा में सामिल नहीं होगी आज ये यात्रा पश्रिमंगाल में प्रवेस करेगी करीब जो है वो साड़े नो दस बजे असम को छोड़ करके पश्रिमंगाल में यात्रा प्रवेस कर जाएगी लेकिन अभी तक ममता बेनर जी के आने की कोई उम्मीद नहीं है दो दिन की छुटी रहेगी 26 तारिक की और 27 तारिक की छुटी रहेगी और 28 तारिक से यात्रा फिर से सिलिगुडी से स्टार्ट होगी यानि पश्चिमंगाल से ही सुरू होगी पश्चिमंगाल में यात्रा चलेगी और उसके बाद में यात्रा चली जाएगी बिहार के अंदर अरर्या पुर्णिया के अंदर अररिया पुर्णिया में यात्रा चलेगी और अररिया पुर्णिया से यात्रा फिर निचे जमसेदपूर की तरफ चले जाएगी और कॉंग्रेस इस सब के बीच में यही जो यात्रा का रूट है यही जो यात्रा का रूट है यही ममता बेनर जी को कहीं कहीं प्रिशान कर रहा है कि इतना बड़ा रूट हम दो सीटे आपको देना चाहते हैं और आप इतना बड़ा रूट ले करके चल रहे हैं और इतना बड़ा रूट आप लेकर के चल रहे हैं तो इसका मतलब क्या है। कॉंग्रेस दूसरी तरफ या कॉंग्रेस के नहता अधीर रंजन चोधरी वो दूसरी तरफ कह रहे हैं कि दो सीट तो हम तब भी जीत गए थे जब बाला कोट हुआ बाला कोट होने के बाद में पुलवामा होने के बाद में सब कुछ होने के बाद में और हम अकेले लड़े तब भी दो सीट जीत गए थे तो कम से कम आठ से दस सीटे मिलनी चाहिए लेकिन ममता बेनर जी कह रहे हैं क पिरिक सच्चाई में आपको और बताता हूं, जो स्थानियां यहां के लोग या स्थानिय जानकार या स्थानियी यहां के पतरकार बताते हैं, हो कहते हैं ममता बेनर्जी की आज के समय में वो condition है उन्होंने जिस तरह से अपने नेताओं को वापिस करवाया या बीजेपी के नेताओं को वापिस लेकर के आई बाबुल सुप्रियों को ले आई और एक तरह से बाबुल सुप्रियों को ला करके बाबुल सुप्रियों को डम कर दिया कई पर नाम नहीं है बाबु सितों के उपर खतम कर देंगी तो फिर ये तो इंडिया गटबंदन के लिए अच्छी बात हुई लेकिन सवाल दूसरा ये है कि कॉंग्रेस पार्टी वो चाह रही है कि कम से कम 4 से 5 सिते मिले और यही जब सवाल जब मैंने कल सुप्रियस रिनेट से पूछा तो उन्होंने भी कहा कि बात्चित चल रही है ममताब इनरजी के साथ में अभी भी बात्चित जा रही है और आप ये मान करके मच चलिए कि ममताब इनरजी के साथ में जो बात्चित हो रही है वो खतम हो चुकी है ये सुप्रेसनियत ने का मैं सुनूँगा आपको और उसके साथ साथ जब प्रेस कॉन्फरेंस में इस सवाल पूछा गया जैराम रमेश से जैराम रमेश से जब इस सवाल पूछा गया तो जैराम रमेश ने भी कहा कि अभी ममताव एनरजी के साथ में बात्ची चल रही है और वो जो बात कह रही है कि बीजेपी को हराना है वही बात तो हम कह रहे है जब दोनों की बात एक ही है तो फिर मंजिल भी एक ही जहें पर जा करके रुकेगी दोनों की पट्रियां अगर एक ही दिसा में जा रही है दोनों एक ही दिसा में दोड रहे हैं तो मंजिल भी फिर एक ही होगी यह जैराम रमेश की तरफ से कहा गया अब क्या वाक्यी यह पश्य मंगाल का मामला इतना आसान है कि यह ठीक हो जाएगा या पश्य मंगाल में जिस तरह से ममता बेनरजी के उपर आरोप लग रहे हैं कि उन्होंने अपने भतीजे को ED से बचाने के लिए भतीजे की बहु को ED से बचाने के लिए तोकि ममता बेनरजी पर हाथ नहीं डाल सकते हैं उदर जारखंड के अंदर हेमन सोरेन उटारगिट पर हेमन सोरेन को साथ बर ED का सम्मन और साथ बर उन्होंने ED के सम्मन को नकार दिया और अपने पतनी को CM बनाने की तयारी करके ग्रफतारी के लिए बैठे वे हैं लेकिन हेमन सोरेन पर भी हाथ नहीं डाल पाई ED तो इसका मतलब ये तो बिलकुल साफ है कि ममता बैनरजी पर ED हाथ नहीं डाल पाएगी लेकिन अभिसेक बैनरजी तो है अभिसेक बैनरजी जो कि ममता बैनरजी की पार्टी में नंबर दो की हैसियत वाले है और अभिसेक बैनरजी को अब इसे एक बेनरजी को अगर अंदर डाल दिया गया तो फिर ममता बेनरजी की पार्टी को संभालेगा कौन क्योंकि यहां तो बहुत लंबी-लंबी तारीखे चलती है देख लिजिए कि जिरिवाल की पार्टी में मनीशिसोदिया, संजे सिंग, सतेंदर जैन गए एक बार अंदर तो वापसी बहार नहीं और अरविंद की जिरिवाल इस वक्त में यही जूज रहे हैं कि पार्टी में नंबर दो की हैसियत अब किसको दी जाए और नंबर दो की हैसियत किसी की तै नहीं कर पा रहे हैं और दूसरी तरफ पंजाब में मुख्य मंतरी भगवंत मान वो कह रहे हैं कि 13 सीट पर हम लड़ेंगे हमने 40 कैंडिडेट सोट लिष्ट कर दिये हैं 13 सीटों के उपर 40 उमिद्वारों को हमने सोट लिष्ट कर दिया है कि 40 उमिद्वारों में से अब हमें 13 चुनने हैं तो यानि हमारी तैयारी है हर सीट के उपर 3 कैंडिडेट हमारे पास में हर सीट के उपर कम से कम 3 कैंडिडेट हमारे पास में है तो ये कहकर कि क्या इंडिया गटवंदन के लिए वहाँ पर भी रास्ते बंद हो गए हैं और सब अपना-पना एकला चलो बंगाल से ले करके और पंजाब बिहार इस बीच में मैं बीच में लोट कर क्या हूँगा तो पंजाब में क्या वाकिए वहाँ पर भी सब कुछ बिखर गया है, खतम हो गया है पंजाब को दरसल आप दूसरे चश्मे से देखिए पंजाब को अब दूसरे चश्मे से इसलिए देखिए क्योंकि पंजाब एक अलग तरह के मूड मिजाजवाला प्रदेश है और मत भोलिए कि पंजाब में 13 फरवरी से किसान आंदोलन भी सुरू हो रहा है तो यानि विपक्स का वोट पंजाब में किस के लिए रहेगा बीजेपी और अकाली दल के लिए बीजेपी और अकाली दल फिरो 13 सीटों पर एक साथ लड़ेंगे तो बीजेपी और अकाली दल अगर 13 सीटों पर एक साथ लड़ते हैं तो फिर कहीं न कहीं इंडिया गठबंदन को वहाँ पर फाइदा होने की जहें नुकसान हो सकता है तो इसलिए अगर इंडिया गठबंदन वहाँ पर ये भी कहानी निकल करके सामने आ रही है बड़ी दिल्चस्प ही कहानी, आप कहेंगे कि ये तो अलग किसम की ठोरी है, लेकिन सच्चा यही है एक अलग किसम की कहानी एक अलग किसम की ठोरी पंजाब को लेकर के निकल करके सामने आ रही है कि अंदर खाने बाते तै हो जाएं अंदर खाने चीजे तै हो जाएं कि कौन सी सीट पर हम हलका उमिदवार उतारेंगे और कौन सी सीट पर तुमको हलका उमिदवार उतारना है और कौन से सीट पर अपने करिकरताओं से नेताओं से अंदर खाने कह करके हमारे तरफ वोट ट्रांसपर करा देंगे और कौन से सीटों पर हम आपके लिए अंदर खाने वोट ट्रांसपर करवा देंगे और ऐसे में 13 की 13 सीटे पंजाब में आमादमी पार्टी और कॉंग्रेस के बीच में ही रह जाएंगी आठ सीटे पिछली बार 2019 के चुनाव में 8 सीटे पंजाब के अंदर कॉंग्रेस पार्टी ने जीती थी और इस बार अगर एक साथ हो करके लड़ते हैं तो नुकसान फिर इसका ये बताया जा रहा है कि 13 की 13 नहीं तो कम से कम जो है वो 8 से 10 सीटे अभी भी आसानी से रह सकती है लेकिन अगर वो तरीके से वो तसलीके से चुनाव लड़ा जाए तो अब सवाल ये है कि चंदीगड में जो कुछ हुआ भी कुछ दिन पहले चंदीगड में जो कुछ हुआ और चंदीगड के मेर के चुनाव में वहाँ पर जिस तरह से चुनाव अधिकारी बिमार पड़ गए तो चुनाव अधिकारी जब बिमार पड़ गए तो इसका मतलब ये है कि अंदर खाने बीजेपी को भी पता है कि ये कॉंग्रेस और आम आपनी पार्टी का यहाँ पर एक होना बीजेपी के लिए पूरी तरह से ओक्सिजन को बंद कर देना जैसा है और अगर बीजेपी की ओक्सिजन बंद कर दी गई तो फिर यकीन मान करके चलिए कि छट पटा जाएगी बीजेपी और दम तूटता हूँ नजर आएगा और अकाली दल भी फिर उसको बचा नहीं पाएगा अचाकुर की जैन्ती पर जो भारुसरतन देने का अे इलान किया गया, उसके बाद में खबर ये चलने लगी कि नितीज कुमार भी जा रहे हैं लेकिन नितीज कुमार जाएंगे कि यही सच है आखरी सच है या नितीज कुमार बीजेपी को जहासे में ले रहे हैं और नितीज कुमार बीजेपी को जहासा देने वाले हैं नितियस कुमार उनको पता है कि जो हैसियत जो पोजिशन वो इंडिया में मिल सकती है वो एंडिये में नहीं मिल सकती है नितियस के लिए दिल्ली के दरवाजे नहीं खुलेंगे ये साफ है अगर वो बीजेपी के साथ जाते हैं तो जादा से जादा ये होगा कि नितियस कुमार अपनी सुख चैन की जिन्दिगे अराम से काट सकते हैं क्योंकि बीजेपी अब उनको अगर साथ लेगी भी तो अगले चुनाओ में उनके नित्रतों में चुनाओ नहीं लड़ेगी क्योंकि याद कर लीजे पिछला चुनाओ पिछले चुनाओ में ही नितियस कुमार को बीजेपी ने चैरा मानने से इंकार कर दिया था वो तो चुनाओ में जब प्रेसर बना, तब जाकर के आखरी में नितीज कुमार को थोड़ा सा पिच्चर के अंदर बीजेपी ने ले आ, वरना नितीज कुमार पूरी तरह से पिच्चर से बाहर थे, तो मान करके चली आप, पांच साल के अंदर बीजेपी ने वहाँ पर प्रविजेपी विपक्स में है यह सई बात है कि कुछ समय पहले नितीस और तेजस्वी पहले भी एक साथ थे लालू एक साथ थे लेकिन उसके बाद में टूट करके फिर बीजेपी के साथ चले गए लेकिन अब बीजेपी में उनके जाने का रास्ता दिखाई नहीं दे रहा है केवल जहासा देना और जहासे में लेना सिर्फ उतना बर खेल वो बिहार के अंदर चल रहा है तो क्या फिर ये कहानी जो खड़ी की जा रही है या जिस तरह से तस्वीर दिखाई बताई जा रही है इसके कोई माईने नहीं है ये सब बेबुनियादी बाते हैं बिलकुल नहीं ये कहानी जो खड़ी की जा रही है बताई जा रही है और आपको दिखाई जा रही है कि ममताव इनरजिया के लिए लड़ सकती है वहाँ पर पंजाब में बहुत कुछ हो सकता है और यहाँ पर बिहार में बहुत कुछ हो सकता है दरसल ये समय को काटने वाली बाते है अचार सहिंता जैसे तैसे लगे उस समय को भरा जाए काटा जाए और उसके बाद में आखरी संखनात और उसके बाद में मत भूली आपकी महरास्टर के अंदर भी बहुत कुछ अभी होना बाकी है और यही यही राज्जे हैं 80 सीटे सबसे ज़्यादा उत्तर प्रदेश में सबसे बड़ा राज्जे वहाँ पर भी अभी तक इंडिया गठ बंदन की पिच्चर किलियर नहीं हुई है समाजवादी पार्टी और RLD की पिच्चर किलियर हो चुकी है लेकिन कॉंग्रेस कहाँ पर रहेगी पिच्चर किलियर नहीं है तो सबसे बड़ा प्रदेश वहाँ पर पिच्चर किलियर नहीं है दूसरा बड़ा प्रदेश 48 सीटे महरास्टर और वहाँ पर भी तस्वीर अभी तक साफ नहीं है कि कितनी सीते वो कॉंग्रेस को मिलने जा रही है क्योंकि कॉंग्रेस वहाँ पर सबसे बड़ा दावा कर रही है कि जो पूरा खेल हुआ महरास्टर में इधर से उधर तोड़ से फोड़ होने का उसमें NCP भी टूटी उसमें सिवसेना भी टूटी लेकिन अगर कोई नहीं टूटा तो वो कॉंग्रेस नहीं टूटे कोई अगर नहीं विका तो वो कॉंग्रेस का विधायक नहीं विका और इसलिए हमारे हमारी दाविदारी वो सबसे ज़्यादा बनती है लेकिन वहाँ पर भी अभी पिच्चर खिलियर नहीं हुई है और उसके बाद में तीसरा बड़ा राज्य है पश्चिम मंगाल और पश्चिम मंगाल को लेकर के जो खबरा आ रही है 42 सीटे हैं 42 सीटे हैं 2 सीटे कॉंग्रेस जीती थी 18 सीटे बीजेपी जीती थी और इस बार इस बार बीजेपी को 5 से 7 सीटों पर कैसे समेटा जाए ये अपने आप में बड़ा सावाल है क्योंकि यही वो राज्य हैं इसके बाद आप ले लीजिए बिहार के अंदर 40 सीटे हैं 40 सीटे बिहार के अंदर है कैसे बीजेपी को जटका दिया जाए कैसे बीजेपी को नीचे लाया जाए और बीजेपी को वहाँ पर भी कैसे 8-10 सीटों के पास में 12 सीटों के पास में समेट करके खतम कर दिया जाए तोकि बीजेपी को अगर इन राज्यों में अगर नुकसान नहीं पहुंचाया गया तो उत्तर प्रदेश में, गुजरात में, मध्यप्रदेश में, राजस्थान में इन राज्यों में आप बहुत उम्मीद नहीं कर सकते हैं कि बीजेपी को कोई बहुत बड़ा नुकसान दिया जा सकता है अभी भी गुजरात की स्थिती जस्की तस है अभी भी मद्यपरदेश की स्थिती जस्की तस है यह सचाई है और अभी भी राजस्थान की स्थिती जस्की तस है मद्यपरदेश और राजस्थान में चुनाव हो चुकी है लेकिन चुनाव के बाद में लोकसवा की तैयारी के लिए कॉंग्रेस की वहाँ पर क्या कुछ तैयारी हो रही है दिखाई नहीं देता है तो वहाँ पर कॉंग्रेस कैसे काउंटर करेगी और अकेली कॉंग्रेस ही है वहाँ पर तो विदासवा चुनाव के अंदर कॉंग्रेस वहाँ पर मजबूती दिखा नहीं पाई तो लोकसवा के अंदर कैसे होगा तो उन बड़े राज्यों में और फिर उत्तर प्रदेश में मंदिर के नाम पर पूरी लहर लूटने की एक कवायद चल रही है तो ऐसे में समाजवादी पार्टी इंडिया गठ बंदन कॉंग्रेस पार्टी सब लोग एक साथ में रहते हैं तब भी क्या बीजेपी को वहाँ पर पचास सीटों तक कम से कम रोक पाएंगे ये भी अपने आपने सवाल है तो बेराल अभी भी पिक्चर खुली हुई है अभी भी तस्वीर बननी बाकी है ये समय को केवल भरा जा रहा है और समय जैसे जैसे भरता चला जाएगा आपको बहुत कुछ नजर आएगा इस तस्वीर को अगर आप आखरी मान करके चल रहे हैं कि ममताब एनर्जी खाली जो है ममताब एनर्जी बाहर निकल चुकी है तो मुझे लगता कि बहुत जल्दबाजी होगी ममताब एनर्जी ने कल भी कहा कि हम अकेले लड़ेंगे लेकिन इंडिया गठबंदन का हिस्सा है तो ये कहना और अभी यात्रा में उनकी तरफ से कौन आता है कौन नहीं आता है और ममताब एनर्जी का उनकी पार्टी के स्थानीय इकाईयों का जब उस इलाके से यात्रा निकलेगी तो क्या कुछ रियक्शन रहता है वहाँ पर विरोध होता है वहाँ पर स्वागत होता है या साइलेंट चुपी दिखती है इसमें भी बहुत कुछ छिपा हुआ है तो बैराल पिच्चर अभी बाकी है और इस पिच्चर को समझने के लिए आपको इंतजार करना पड़ेगा शेर कीजिए इस खबर को लोगों तक पहुँचाईए और इसी तरह की तमाम खबरों के लिए ओनलाइन न्यूज इंडिया को सब्सक्राइब कीजिए साथ में जो बैल आइकन है घंटी उसको जरूर दबाईए ताकि जैसे ही कोई खबर अप्लोड करें उसकी नोटिफिकेशन सीधे सबसे पहले आपको मिल सके अगर ये वीडियो फेस्टूप पर देख रहे हैं तो फेस्टूप पर हमारे पेज को लाइक कीजिए फोलो कीजिए और इस खबर को शेर कीजिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद